हेलो नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel GARIB RAJA 1.0 में। दोस्तों आज का एक बार फिर से आपके लिए मैं राजस्थान का जो scholarship है उसका एक नया अपडेट लेकर आ चुका हूं। इस अपडेट में आपके लिए क्या है ये आप ध्यानपूर्वक सुन लेना, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट की ये समस्या मैंने देखी है, तो मैं इस पर आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आ गया हूँ। दोस्तों मैं आपको इसमें बताने क्या वाला हूँ, आप पहले ये सुन लीजिए कंप्लीट रूप से कि आपकी अगर scholarship नहीं आ रही है और आपका बिल भी बन चुका है, पेमेंट भी कई बार आया है, या आपको लगता है आपकी scholarship का स्टेटस है जो यहाँ से डिस्ट्रीब्यूट दिखा रहा है पेमेंट को, लेकिन आपका पेमेंट काफ़ी दिनों से अकाउंट के अंदर नहीं आया, या फिर दोस्तों आपकी जो scholarship है वो आई है या नहीं आई है अकाउंट के अंदर, आपको पता ही नहीं है आप, तो फिर दोस्तों आप उसे किस प्रकार चेक कर सकते हैं ये मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ, जो आप अपने फ़ोन से देख सकते हैं कि आपकी scholarship आपके अकाउंट में आई है या नहीं आई, या फिर नहीं आई तो वो क्यों नहीं आई, क्या रीज़न है, वो कहाँ पर पेंडिंग है, मेरा आपका अकाउंट है जो पैसा है अकाउंट का वो होल्ड है, गवर्नमेंट ने रोक रखा है, या फिर क्या समस्या है, वो आप इसमें देख सकते हैं अपने scholarship की कंप्लीट डिटेल का जो पेमेंट का सिस्टम है। तो दोस्तों आप इसे देखेंगे कैसे किस प्रकार, वो मैं आपको इस वीडियो में एक बार बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आप यहां पर देखिए, एक पोर्टल है जिस पर मैंने आपको scholarship का जो स्टेटस है वो आपके लिए ओपन करके यहाँ पर दिया है। तो दोस्तों आप इसमें जैसे कि मैंने यहाँ से इसे ओपन किया है, अब आप इसमें देखिए यहाँ पर आपको दिख जाएगा, यहाँ पर इनका बिल जनरेट हो चुका है एंड यहाँ से scholarship इनकी डिस्ट्रीब्यूट हो चुकी है, जो यहाँ पर डेट भी दी गई 2/11/2022 को। सिस्टम के द्वारा यहाँ पर इनका पेमेंट यहाँ से शो कर रहा है कि इनकी पेमेंट यहाँ से आ चुकी है। scholarship डिस्ट्रीब्यूट और कोष्टक में दिया गया है if not credit wait for next update. अगर आपका पेमेंट नहीं आता है तो नेक्स्ट अपडेट के लिए आप तैयार रहना है या फिर देख लेना है। दोस्तों ये पेमेंट है, कहने का मतलब ये इनकी scholarship डिपार्टमेंट के द्वारा इनके अकाउंट के अंदर आ चुकी है। तो आप अब चेक करना है आपको ये अकाउंट के अंदर आई है या नहीं आई, ये आप किस प्रकार चेक कर सकते हैं। जिसके लिए दोस्तों आपको करना होगा अपने फ़ोन के या लैपटॉप कोई भी जो भी आप यूज लेते हैं उसमें आपको अपना पोर्टल ओपन करना है। जिस पोर्टल में आपको आना है pfms portal यहाँ से ओपन करना है। दोस्तों ये गवर्नमेंट का पोर्टल होता है, भारत सरकार का, जो आपको ये जो वेबसाइट है वो सबसे ऊपर दिखेगी pfms, इसे यहाँ से क्लिक करके यहाँ पर ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद में आपको ये होम पेज कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा इसका वेबसाइट का। अब दोस्तों आपको अपना पेमेंट चेक करना है scholarship का, आपका scholarship आया है नहीं आया। इसके अलावा आपकी किसी भी योजना का पेमेंट अगर आपका आया है नहीं आया वो आप किस प्रकार चेक करेंगे, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आपको इसमें ऑप्शन दिखाई देगा know your payment track N S P payment. तो दोस्तों यहाँ नो your payment का ऑप्शन है, इस पर आपको एंटर करना है।
इंटर करने के बाद में दोस्तों अब यहाँ से आपको देख सकते हैं, यहाँ पर आपके लिए बैंक का नाम दिया गया है, आपका अकाउंट नंबर दिया है एंड यहाँ पर कन्फर्म अकाउंट नंबर है, आपको दोनों बार सेम अकाउंट नंबर इसमें फिल करना है। इसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं कैप्चर कोड दिया गया है, इसके बाद कैप्चर कोड को यहाँ पर आपको फिल कर लेना है। तो दोस्तों फिल करने के बाद कंप्लीट रूप से आप यहाँ पर सेंड ओटीपी कर सकते हैं, जो ओटीपी आपके अपने मोबाइल नंबर पर जाएगा। तो दोस्तों चलिए एक बार ये काम हम कर लेते हैं जल्दी से। तो दोस्तों आपको इस प्रकार अपने बैंक की डिटेल कंप्लीट इसमें फिल कर देनी है। इसके बाद में आपको इसमें लास्ट में नीचे send OTP on registration mobile number वाले ऑप्शन पर एंटर कर लेना है। इसके बाद में आपका जो यहाँ पर मोबाइल नंबर है वो आपको लास्ट डिजिट इसमें दिख जाएगी, उसका ओटीपी यहाँ फिल करना है। ओटीपी आप जैसे ही फिल करते हैं, फिल करने के बाद में आपका जो अकाउंट का जो डिटेल है वो आपको कुछ इस प्रकार से आपको शो हो जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए जो पेमेंट है आपका ट्रैक दिया गया है एनएसपी पोर्टल का, नेशनल scholarship का है ये पेमेंट। इसमें देखिए यहाँ पर बैंक का नाम दिया गया है SBI State Bank of India, इनका अकाउंट नंबर के लास्ट डिजिट है। इनका जो नाम है ये आपको ब्लर दिखाई देगा क्योंकि हम किसी की डिटेल आपके लिए दिखा नहीं सकते। तो दोस्तों आपको इस, इसमें आपको अपनी डिटेल यहाँ पर ज़रूर दिखेगी। अब आपको यहाँ पर इनका पेमेंट और यहाँ पर स्टेटस ज़रूर दिखाई दे रहा होगा, जिसमें यहाँ पर इनकी scholarship का स्टेटस आप देख सकते हैं, जो है इनका payment for section generative generation by under ministry, यानी कि दोस्तों यहाँ पर गवर्नमेंट के द्वारा इनका जो पेमेंट है वो पेंडिंग पड़ा हुआ है, यानी इनका पेमेंट बैंक के अंदर सेंड तो किया है लेकिन किसी भी रीज़न की वजह से, कोई भी रीज़न हो सकता है, वो यहाँ पर इनका शो नहीं किया, जिसकी वजह से इनका पेमेंट अभी होल्ड किया हुआ है, यानी पेंडिंग है, इनके अकाउंट के अंदर नहीं आया। जो पेमेंट दिख रहा होगा आपको तैंतालीस हज़ार आठ सौ रुपये की इनकी scholarship है। scholarship आपको यहाँ पर दिख भी जाएगी, scholarship फॉर एससी स्टूडेंट की scholarship है। तो इस प्रकार इनका पेमेंट डिपार्टमेंट के द्वारा इनके लिए भेज दिया गया, लेकिन किसी भी कारणवश इनका पेमेंट इनके अभी बैंक अकाउंट में नहीं आया। तो कई बार ऐसा बहुत स्टूडेंटों के साथ हो रहा है जिनका पेमेंट डिस्ट्रीब्यूट तो हो चुका है लेकिन उनके अकाउंट में नहीं आया। तो आप इस प्रकार अपना पेमेंट यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो डिटेल है आपकी इससे scholarship का कंप्लीट रूप से अपना बैलेंस चेक कर सकते हैं, जिसके माध्यम से आप अपना चेक कीजिएगा। फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें comment करके बताइएगा। तो दोस्तों इसके साथ ही हमने आपके लिए दो दिन पहले और वीडियो बनाई थी, अगर आपने वो नहीं देखी है तो उसे जाके ज़रूर देखना है, जिसकी आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ से आप इस वीडियो को ज़रूर देख लेना, क्योंकि अगर आपकी उस वीडियो में मैंने कंप्लीट डिटेल बता दी आपके लिए scholarship से संबंधित जो आप बैंक अकाउंट यूज में लेते हैं, वहाँ पर जाके देखिएगा। अगर आपके बैंक अकाउंट में कोई भी प्रॉब्लम है तो आपको वहाँ से जाके पता चल जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको डिटेल बिल्कुल समझ में आ गई होगी और अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लेना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।